मुखबते में जब पहले सीजन में मुखबते खत्म होने वाली है और रिशिता की मौथ होने वाली है तो चलिए बात करते हैं इशो के शुरुआती दौर की जहां पर रमन की एक छोटी सी बेटी थी जिसका नाम था रूही और रमन करता था उससे बेमतिहान अफ्रत क्योंकि रूही की शकल खूबहु शगुन जैसी थी शगुन रमन की पत्नी थी जो कि उसे छोड़ कर जा चुकी थी मगर तभी रमन की लाइफ में एंट्री लेती है इशिता और वो रमन रूही को एक कर देती है यहां से एक नई फामिली बनती है जिसमें ममा थी इशिता पापा थे रमन और बेटी थी रूही कहानी आगे बढ़ती है रमन इशिता की एक और बेटी होती है जिसका नाम होता पीखु जैसे जैसे बड़ी होती है वह वह रूही जैसे दिखने लगती है और रूही का करेक्टर आगे चलकर एक अलग रूप ले लेता है लेकिन अब यहां पर एक टर्न देखने को मिलने वाला है शो में जहां पहला सीजन खत्म होगा दूसरे सीजन की शिरुवात हो भी तो दोस्तों अगर पहले ही सीजन की कहानी को आगे धकेला जाएगा तो हमें लगता है कि सेम केरेक्टर के साथ कहानी सिर्फ इसी सिचुएशन में आगे बढ़ पाएगी जब दिव्यांका तृपाथी अदिती भाटिया दोनों को शो में जगा मिलेगी और साथ-साथ आप तो हमारे दिमाग में आया है एक रास्ता अगर रूही बड़ी होकर अपनी मा इशिता जैसी दिखने लग जाए तो फिर दिव्यांका तृपाथी को भी शो में जगा मिल सकती है और अगर पीहू बड़ी होकर रूही बन जाए तो फिर अदिती भाटिया को भी नहीं कहना पड़ेगा शो को टाचा पाएबाए साथ ही छोटी पीहू के लिए भी मेकर को सोच सकते हैं क्या पता इशिता याने की रूही की एक बेटी हो जाए वल-वल क्या होगा क्या नहीं होगा उसके लिए हमें लीप का इंतजार करना पड़ेगा वरना खबरों का बाजार तो ग चाहे आप तक बहुत पता पर नियुक्त की रिपोर्ट